नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Indian Ayurvedic doctor पे। दोस्तों, मैं तरुण स्वर्णकार आपके लिए चरक उत्तरार्ध के लेक्चर्स की सीरीज़ लाया हूँ। पिछले वीडियो में हमने बात की थी अर्श चिकित्सा स्थान के बारे में। अर्श चिकित्सा स्थान में अपन ने काफ़ी चीज़ें पढ़ ली हैं अब तक। अर्श के निदान पंचक देख लिए थे अपन ने कि मतलब उसके कारण क्या थे, निदान मतलब रूप क्या थे, उसके लक्षण क्या थे, पूर्व रूप क्या थे, ठीक है, उनके भेदों के बारे में अपन ने डिटेल में पढ़ा, ठीक है। उसके अलावा साध्य साध्यता को अपन ने देखा, साध्य साध्यता मतलब प्रोग्नोसिस अपन ने देखा। फिर शुष्कार्श की विभिन्न चिकित्सा अपन ने पिछले वीडियो में डिस्कस की थी, जिसमें अपन ने दो प्रकार की चिकित्साएं पढ़ी, इंटरनल और एक्सटर्नल। एक्सटर्नल में अपन ने पढ़ी स्वेदन, अवगाहन, प्रक्षालन, प्रलेप, ठीक है, इन सब के बारे में। फिर उसके बाद इंटरनल चिकित्साओं में त्रि त्रियुषणादि चूर्ण का प्रयोग, ठीक है, विभिन्न चूर्ण योगों के बारे में अपन ने पढ़ा। इसके अलावा विभिन्न घृत योग अपन ने देखे, अरिष्ट योग अपन ने देखे, बस्ती, अनुवासन और जो आस्थापन बस्ती है उनका प्रयोग अपन ने देखा कि अनुवासन का इंडिकेशन कब किया गया था, जब रोगी उदावर्त से पीड़ित हो, शरीर उसका अत्यंत रूक्ष हो गया हो, वायु मूढ़ हो गई हो, शूल से विशेष रूप से पीड़ित हो, तो अनुवासन बस्ती का प्रयोग अपन ने देखा था। ऐसे निरूह बस्ती का प्रयोग भी देखा था। फिर शुष्काश में मस्सों का प्रक्षालन भांग के पत्तों से अपन ने देखा था, गुड़ाभ्या का प्रयोग, ठीक है, तक्र का प्रयोग सबसे इम्पोर्टेंट, तक्र का प्रयोग अपन ने देखा था। अनुलोमन योग, वातानुलोमन करने वाले तक्र के भेद जो चरक ने बताए हुए हैं, ठीक है, उसका आपको श्लोक भी याद रखना है, कौन से श्लोक में बताया था, चरक चिकित्सा स्थान अध्याय चौदह का चौरासी और पिचासीवें नंबर का श्लोक, क्योंकि ये पीजी के लिहाज से इंपॉर्टेंट है, ये आपको पूछ लिए जाते हैं। आज के वीडियो में हम चैप्टर कंप्लीट करेंगे जिसमें अपन पढ़ेंगे रक्तार्श की विभिन्न चिकित्साएं, तीन विकार परस्पर निदान और अर्श में पथ्यापथ्य के बारे में। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले यदि आपने हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है या आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो please do subscribe our YouTube channel and press the bell icon for latest updates. दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं, मंगलाचरण करते हुए, भगवान गणेश को याद करते हुए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। भगवान गणेश हमारे सभी विघ्नों को दूर करें, हमारा पढ़ाई में यूं ही मन लगता रहे। इसी सोच के साथ चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर जो स्रावी अर्श है, अपन ने दो प्रकार के पढ़े थे, कफ और वात के कारण, वो क्या बोलते हैं, रक्त और पित्त की वहाँ पे मेनली दृष्टि होती है, ठीक है, लेकिन उसमें अनुबंध होता है बाकी दोषों का, जैसे कि अगर वात का अनुबंध हो रहा हो तो वातानुबंधी स्रावी अर्श और कफ का अनुबंध हो रहा हो तो कफानुबंधी स्रावी अर्श, ठीक है। तो ऐसे दो प्रकार के अपन रक्तार्श मान सकते हैं, होते नहीं है पर अनुबंध के अकॉर्डिंग अपन बोल सकते हैं कि वातानुबंधी स्रावी अर्श और कफानुबंधी स्रावी अर्श या रक्तार्श, ठीक है। वातानुबंधी अर्श के लक्षण अगर अपन देखें तो पुरुष कैसा होता है इसमें, काला, कठिन और रूक्ष, श्याव, कठिन और रूक्ष, ठीक है। फिर है अधो वायु न प्रवर्तते, कि जो अधो मार्ग है, वो गुद मार्ग है, उससे वायु नहीं निकलती है, ठीक है। अर्श के मस्सों से पतला अरुण वर्ण का फेनदार या झागदार जो है रक्त निकलता है, मतलब फेनिल रक्त का और अरुण वर्ण के रक्त का निष्कासन, ठीक है। इसके अलावा रोगी को दौर्बल्य होता है और क्या होता है, रूक्ष आहार विहार से अर्शों की उत्पत्ति होती है, ठीक है। इसके अलावा कटी, उरु, गुदा में शूल उत्पन्न होता है। ये जो है वात अनुबंधी अर्श के लक्षण हैं। अब अपन बात करते हैं कफ अनुबंधी रक्तार्श के लक्षणों के बारे में। तो इसमें पुरुष कैसा होगा? शिथिल, सफ़ेद, पीला, स्निग्ध, भारी, शीतल, ठीक है। मस्सों में कैसे रक्त स्राव कैसा होगा? गाढ़ा, तंतुनुमा, पांडु, पिच्छिल यानी चिपचिपा। गुदा कैसी होगी? झाग युक्त होगी, ठीक है, पिच्छा युक्त मतलब झाग युक्त। स्तिमित यानी शिथिल होगी, ठीक है। गुरु, शी और स्निग्ध कारणों से यहाँ पे उत्पन्न होगा ये अर्श, ठीक है। इस प्रकार का अर्श को कफानुबंधी अर्श और उनके लक्षण अपन जानेंगे। अब रक्तार्श का चिकित्सा सूत्र इंपॉर्टेंट है, ये लिख लेना या याद कर लेना। स्निग्ध शीतम हितम वाते रूक्ष शीतम कफानुगे चिकित्सामिदम तस्मात् संप्रधार्य प्रयोजित। अब यहाँ पे शीत दोनों में आया है, स्निग्ध शीतम रूक्ष शीतम। क्यों? क्योंकि रक्तार्श होता ही पित्त और रक्त के कारण है, साथ में अनुबंध दूसरे दोषों का, तो अनुबंध दोषों की चिकित्सा के लिए साथ में जोड़ा है। जैसे वातानुबंधी रक्तार्श में स्निग्ध शीत चिकित्सा और कफानुबंधी में रूक्ष शीत चिकित्सा, ठीक है। फिर आगे आता है पित्त कफाधिक्य रक्तार्श की चिकित्सा, कि पित्त और कफ की अगर जिसमें अधिकता हो ऐसे रक्तार्श के क्या चिकित्सा की जा सकती है। तो उसमें सबसे पहली चिकित्सा आती है शोधनेन उपादेयेत, शोधन चिकित्सा, ठीक है। फिर श्रवण च अप्युक्ष अप्युपेक्षते लंघनार लंघनैर्वा समाचरेत। दूसरे में क्या है कि मस्सों से स्राव, रक्त का स्राव होने पर उसकी उपेक्षा कर देनी चाहिए। दूसरी चिकित्सा कि शुरुआती रक्तस्राव की उपेक्षा करना। रक्त पित्त में भी अपन यही पढ़ते थे कि रक्तस्राव जो स्टार्टिंग में होता है उसका स्तंभन नहीं करना चाहिए, नहीं तो अनेक रक्तज रोग हो सकते हैं। क्यों हो सकते हैं? क्योंकि वो जो है पहले जो निकल रहा होता है रक्त, वो दूषित रक्त निकल रहा होता है, तो उस दूषित रक्त को या दोषज रक्त को निकलने देना चाहिए, उसके बाद जाके उसको स्तंभन करना चाहिए, जीव रक्त जब निकलने लग जाए, ठीक है। तीसरी क्या बता रखी है? लंघन। कफ का अनुबंध है तो लंघन यहाँ पे चिकित्सा के रूप में बताया गया है। और चौथी क्या बता रखी है कि दूषित रक्त जब निकल जाता है तो उसके बाद जो है रक्त संग्रहण या स्तंभन चिकित्सा करनी चाहिए, ठीक है। ये चीज़ अपन आगे देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे आगे क्या है, प्रारंभ में रक्त को रोकने से संभावित रोग यहाँ भी बता रखे हैं, रक्त पित्त, ज्वर, तृष्णा वगैरह सब जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये चीज़ आप रीड कर लेना कौन कौन से जो है रोग यहाँ पे उत्पन्न हो सकते हैं। आगे हम चलें, रक्तार्श से दुष्ट रक्त निकल जाने पर रक्त को बंद करना आवश्यक है और जाठराग्नि को प्रदीप्त करना भी आवश्यक है। इसलिए रक्त को बंद करने के लिए तथा दोषों को बचाने के लिए तिक्त द्रव्यों का प्रयोग द्वारा चिकित्सा का प्रारंभ करना चाहिए, तिक्त द्रव्यों का सेवन करना चाहिए। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना। फिर है वात प्रधान, आगे चलते हैं। वात प्रधान और क्षीण दोष वाले व्यक्तियों में क्या चिकित्सा है, तो पान अभ्यंग अनुवासन ही, ठीक है, वर्तते स्नेह साध्यम तत् पान अभ्यंग अनुवासन है कि स्नेह साध्य होते हैं इस प्रकार के रोगी और पान अभ्यंग और अनुवासन बस्ती का यहाँ पे प्रयोग करना चाहिए। ठीक है, अब ग्रीष्म ऋतु में अगर पित्त प्रधान जो रक्तार्श हो रहा हो तो उसमें क्या करना चाहिए, रक्त स्राव जो है बंद कर देना चाहिए। क्यों? क्योंकि ग्रीष्म ऋतु में पित्त पहले से ही बड़ा होता है, अगर ऐसे में आप रक्त स्राव को बंद नहीं करेंगे तो क्या होगा, जीव रक्त का जो है नुकसान होगा रोगी के और वो रोगी मृत्यु को प्राप्त कर सकता है, इसलिए वहाँ पे रक्तस्राव बंद कर देना चाहिए। ठीक है, फिर उसके बाद क्या है कि कुटज क्वाथ वगैरह जो है ये सब रक्तस्राव रोधक योग है। ठीक है, कुटज क्वाथ या चंदन दाड़िम तुक नागर क्वाथ। ठीक है, इसके अलावा चंदन किरात तिक्त धनवयास नागर क्वाथ, ये जो हैं आपको याद रखने हैं, उसके इम्पोर्टेंट है क्वाथ रोग, क्वाथ योग। ठीक है, रक्तार्श को ख़त्म करने के लिए। फिर इसके अलावा यहाँ पे कुटज रस आदि, कुटज कुटजादि रस क्रिया, ये भी इम्पोर्टेंट है, इसको आप याद रखिएगा। फिर अपन आगे आते हैं, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं डिटेल यहाँ पे, ये चीज़ आप एक बार रीड करेंगे ना तो आपको समझ में आएंगी। ठीक है, फिर है रक्तस्राव में कर्तव्य कि अधिक रक्तस्राव होने पर प्याज के शाक से या पोई से बने हुए शाक में खट्टी बेर मिलाकर तक्र से या मसूर की दाल में खट्टा तक्र मिलाकर खाने को देना चाहिए। मतलब प्याज की शाक यानी प्याज की सब्जी तक्र के साथ या पोई की शाक जो है खट्टा बेर मिलाकर तक्र के साथ या मसूर की दाल खट्टे तक्र के साथ जो है खाने को देनी चाहिए। फिर इसके अलावा विभिन्न मांसों का प्रयोग बता रखा है कि खरा, हरिण, लावा, कपिंजल आदि के मांस रस का जो है प्रयोग यहाँ पे करना चाहिए। वात वात अनुबंधी रक्तार्श हो तो रक्तार्श में प्याज का प्रयोग भी कर सकते हैं अपन, ठीक है, कि रक्तस्राव को रोकने के लिए। अब यहाँ पे प्याज का प्रयोग आपको क्या इंपॉर्टेंस लग रही है इसकी, जैसे अपन ने रक्त पित्त में पढ़ा है, जब नासा से रक्तस्राव होता है तो उसमें अपन ने सात प्रकार के डी पी थर्टी टू मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी, उसमें पलांडू एक आया था प्याज, उसका नस्य देने को कहा था प्याज के स्वरस का, तो वो क्या होता है, प्याज क्या करता है, रक्त स्तंभन करता है। इसलिए यहाँ पे प्याज का इतनी इंपॉर्टेंस बता रखी है कि रक्तार्श में प्याज का प्रयोग बता रखा है कि प्याज का जो है प्रयोग यहाँ पे करना चाहिए, प्याज का रस जो है रोगी को देना चाहिए, ठीक है। फिर यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट बात है व्यत्यास चिकित्सा, ये कई बार पूछ लेता है। व्यत्यास मतलब शीत और मधुर को मिक्स करके देना, ठीक है। कब यहाँ पे लेकिन ये व्यत्यास यहाँ पे किसके अकॉर्डिंग आया, मधुर रस और अम्ल रस को अल्टरनेट रूप में देना, ठीक है, क्रम बदल कर देना, ये व्यत्यासान मधुर अम्लम व्यत्यास चिकित्सा है यहाँ पे, ये चीज़ आप याद रखना। फिर उसके बाद क्या है, आगे अपन देखते हैं <clears throat> तिलादि का प्रयोग कि भाई काले तिल का चूर्ण मक्खन के साथ देना, या नाग केसर का चूर्ण को मक्खन और चीनी के साथ देना, या दही की मलाई को तक्र के साथ कुछ दिन तक मिलाकर देना, ये सब रक्तार्श में अपन प्रयोग कर सकते हैं। अगर वात की प्रधानता हो जाए तो वातनाशक चिकित्साएं अपन को यहाँ पे करनी चाहिए। फिर परिसेचन बता रखा है रक्तार्श में कि मुलैठी आदि जो, जो द्रव्य हैं उनके जो है क्वाथ बना के उस गर्म क्वाथ का जो है अर्श पर धारा प्रवाहित करनी चाहिए, उससे परिषेक करना चाहिए, ठीक है। ये एक इम्पोर्टेंट चीज़ है, याद रखिएगा। फिर आगे हम शतधौत घृत का प्रयोग, सहस्त्रधौत घृत का प्रयोग बताया, ये चीज़ आप याद रखिएगा कि भाई रक्तार्श जो होता है उसमें शतधौत घृत और सहस्त्रधौत घृत का भी यहाँ पे प्रयोग किया जाता है, ठीक है, ये चीज़ आप याद रखिएगा। फिर उसके बाद अपन यहाँ पे अवपीड़क सर्पी का प्रयोग, ये चीज़ आप याद रखना, ठीक है। घृतमंड का प्रयोग अनुवासन के लिए, पिच्छावस्ती का प्रयोग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ आप याद रखना। ये इनमें चिकित्साओं में आपको केवल नाम याद रखने हैं, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है नाम। फिर उसके बाद पिच्छावस्ती, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ आप डिटेल में पढ़ना, पाँच नंबर में बहुत पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। तो यहाँ पे क्या पता रखा है, यवास की मूल, ठीक है, काश की मूल, सेमर के जो है फूल, वट वट का वरो है शुंग, गूलर का टूसा, ठीक है, पीपल का शुंग प्रदेश, इन सबको क्या है दो दो पल मात्रा में लिया। फिर इसमें क्या है, जौ को कूट कर एक प्रस्थ जल और एक प्रस्थ गोदुग्ध में विधि पूर्वक पाक किया, ठीक है। ये पाक करने के बाद फिर इनको छान कर रख लिया। फिर इसमें मोचरस, लजावंती, लाल चंदन, नील कमल, इंद्रजो, प्रियंगु, इन सबको मिक्स करके घृत मधु चीनी मिलाकर जो है बस्ती द्रव्य तैयार कर लेना चाहिए। फिर इस बस्ती द्रव्य की क्या है, बस्ती देनी चाहिए। इसे अपन पिच्छा बस्ती बोलते हैं और इसका प्रयोग कहाँ कहाँ कर सकते हैं, प्रवाहिका, गुदभ्रंश, ठीक है, रक्तस्राव और ज्वर रोग में जो है इसका प्रयोग करते हैं।
फिर प्रपौंड्रिक आदि की अनुवासन बस्ती कर देना, रीबेर आदि घृत का प्रयोग, ठीक है, ये आप नाम याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद सुन्निष्णक चांगेरी घृत, इसका अतिसार में भी प्रयोग आया है, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, ये आप नाम याद रखिएगा। फिर आगे व्यत्यासान मधुर अम्लानी, एक बार फिर से आ गया कि अर्श में व्यत्यास कर्म, कि मधुर और अम्ल का क्रम बदल के प्रयोग करना चाहिए, ठीक है। फिर अपने आते हैं तीन विकार परस्पर निदान, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये यूँ क्यों पाँच नंबर में आपको इसका क्या है डिटेल पूछ लिया जाता है कि तीन विकार परस्पर, या तो ये श्लोक पूछ लिया जाता है, इसमें तीन लाइन दे दी जाती है, त्रयो विकारा प्रायेण ये परस्पर हेतु है, अर्शांसी च अतिसारश्च ग्रहणी दोष एव च, एषाम अग्निबले हीने वृद्धिर्वृद्धि परिक्षय तस्माद् अग्निबलम रक्ष्यम रक्ष्यमेषु त्रिषु विशेषतः। कि अर्श, अतिसार और ग्रहणी ये तीनों रोग परस्पर निदान होते हैं, एक दूसरे के कारण होते हैं। यानी किसी के अर्श हो रखा है तो उसके ग्रहणी रोग और अतिसार रोग होने के पूरे पूरे चांसेस होते हैं। ऐसे ही किसी के अतिसार हो रखा है तो उसके ग्रहणी और अर्श रोग होने के पूरे पूरे चांसेस होते हैं। ऐसे ही किसी के ग्रहणी रोग हो रखा है तो उसके अर्श और अतिसार होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। ऐसा क्यों कहा गया है? क्योंकि तीनों में जो होता है अग्निबल का नाश हो जाता है, अग्निमांद्य से होने वाले रोग हैं, ठीक है, अग्निबल के नाश से होने वाले रोग हैं। इसलिए जब निदान सेम है तो रोग भी आपस में उपद्रव रूप में हो सकते हैं, ठीक है, ये चीज़ आप याद रखिएगा। फिर पथ्यापथ्य बता रखे हैं, तो पथ्य में क्या है, जो अन्नपान जो है वात का अनुलोमन करने वाले हों, बल को बढ़ाने वाले हों, उनका सेवन जो है पथ्य है। अपथ्य क्या है, इनके जो विपरीत है, यानी जो वात को बढ़ाने वाले हों, जो बल को घटाने वाले हों, उनको जो है वहाँ पे सेवन नहीं करना चाहिए। इस प्रकार जो है अर्श रोग का अध्याय अपना आज समाप्त होता है, ठीक है। फिर इसमें एक इम्पोर्टेंट चीज़ है अर्श प्रतिकार के भेद, अर्श के प्रतिकार यानी चिकित्साएं। तो चार प्रकार की चिकित्साएं की जाती है, औषध चिकित्सा, क्षार चिकित्सा, अग्नि चिकित्सा, शस्त्र चिकित्सा। कब कब की जाती है उसके बारे में यहाँ डिटेल बता रखा है कि जब अल्प दोष वाला हो, ठीक है, अल्पलिंग वाले हो तो बेशक साध्य होते हैं अर्श। दूसरी बात, मृदु प्रसृत यानी फैले हुए, वात कफज अवगाढ़, ठीक है, रक्त पित्तज अर्श क्षार कर्म साध्य माने जाते हैं। अग्निकर्म साध्य क्या होते हैं, जो कठिन होते हैं, कर्कश होते हैं, स्थिर होते हैं, ठीक है, ऐसे प्रकार के जो वात कफज होते हैं उनको अग्निकर्म द्वारा साध्य किया जाता है। और शस्त्र कर्म द्वारा तनुमूल होते हैं, जो उच्छित जिनमें क्लेद होता है, पस भरी होती है, या फिर जिनमें क्या होता है गीलापन होता है, श्रम और सब प्रकार के जो दोषाज अर्श होते हैं उनमें शस्त्र कर्म द्वारा साध्य होते हैं। ये चीज़ आप याद रखिएगा। अब अर्श के विभिन्न योगों की बात करें तो तक्रारिष्ट, ठीक है। पिप्पल्यादि अरिष्ट घृत, अपर पिप्पल्यादि घृत, चव्यादि, नागरादि, तृतीय पिप्पल्यादि, फिर ये चार पांच अरिष्ट हैं, ठीक है, जिनका शुष्कार्श में अपन ने प्रयोग देखा था। कुटजादि रसक्रिया, कुटज फलादि घृत, हेबेरादि घृत, सुनिष्णक चांगेरी घृत। तो ये जो आपने घृत पढ़े हैं यहाँ पे कुटज रसादि क्रिया से, ये रक्तार्श में आते हैं, ठीक है। और उससे पहले के जो आपने पढ़े थे यहाँ से तक्रारिष्ट से लेकर और कनकारिष्ट तक के, ये शुष्कार्श के योग हैं, ठीक है। इस प्रकार से हमारा अर्श रोग अध्याय कंप्लीट हो गया। अब रक्तार्श की चिकित्सा मैं एक बार आपको बोल देता हूँ, आप समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे क्या है, सब रस जो रक्तार्श की चिकित्सा है वो बहुत फैले हुए रूप में, जैसे शुष्कार्श की चिकित्सा क्रम से थी ना, वैसे रक्तार्श की चिकित्सा क्रम से नहीं है। तो इसलिए आपको एक बार मैं क्रम से एक बार बता देता हूँ रक्तार्श में अपन ने क्या क्या देखा। तो रक्तार्श में अपन ने सबसे पहले देखा कि उनमें दोषों के अनुबंध के अकॉर्डिंग दो प्रकार के अपन मान सकते हैं, वातानुबंधी स्रावी अर्श या रक्तार्श और कफानुबंधी स्रावी अर्श। सबसे पहले रक्तार्श में अगर वातानुबंध है तो उसके क्या लक्षण थे कि जो विट है, पुरुष है, वो शाव यानी काला, कठिन, रूक्ष हो सकता है, अधो वायु न प्रवर्तते यानी अधो मार्ग से जो है अपान वायु का न निकलना, मतलब अपान वायु अवरोध हो जाना, ठीक है। अर्श के मस्से से निकलने वाला रक्त कैसा होगा, अरुण वर्ण का और झागयुक्त होगा, ठीक है। दुर्बलता होगी रोगी में और रुक्ष आहार विहार के सेवन से अर्शोत्पत्ति होगी। इसके अलावा कटी, उरु, गुदा में शूल होगा। फिर आता है अगर श्लेष्मानुबंध यानी कफानुबंध हो तो क्या होगा, तो अपन ने वही चार कैटेगरी बांटी है कि पुरुष कैसा होगा, मस्से से स्राव कैसा होगा, और जो गुदा है उस पर क्या असर पड़ेगा, और उसकी अर्शोत्पत्ति का कारण क्या होगा। तो पुरुष कैसा होगा, शिथिल, श्वेत, स्निग्ध, गुरु और शीतल, ठीक है। मत्स्य से स्राव कैसा होगा, गाढ़ा, तंतुमत, तंतुनुमा, पांडु वर्ण का और पिच्छिल यानी चिपचिपा। इसके अलावा गुद कैसे होगी, पिच्छिल, पिच्छायुक्त होगी और स्तिमित होगी, शीतल होगी। इसके अलावा गुरु और स्निग्ध आहार इसके निदान होंगे। चिकित्सा सूत्र अगर अपन देखें तो वही है, वातानुबंधी होगा, शीत तो दोनों में कॉमन है, वातानुबंधी होगा तो स्निग्ध शीत और कफानुबंधी होगा तो रुक्ष शीत होगा। फिर पित्त कफाधिक्य में रक्तार्श चिकित्सा क्या है कि शोधन चिकित्सा कर सकते हैं या तो, या और स्टार्टिंग में अगर रक्त निकल रहा हो, मस्सों से स्राव हो रहा है तो उसको रोकना नहीं चाहिए, उसको फ्लो होने देना चाहिए। क्यों? क्योंकि वो दूषित रक्त होता है, अगर उसका स्तंभन करेंगे तो अनेक प्रकार के रोग हो सकते हैं। लंघन चिकित्सा द्वारा चिकित्सा करनी चाहिए क्योंकि कफ का अनुबंध है तो आम भी बनेगा, आम के पाचन के लिए लंघन। इसके अलावा दूषित रक्त निकल जाने के बाद स्तंभन चिकित्सा, रक्त का रोकना भी जरूरी है, निकलते थोड़ा ना देना है इसलिए। फिर उसके बाद यहाँ पे क्या है, आगे अपन बात करते हैं तो इसमें वात प्रधान में स्नेह साध्य होता है, पान अभ्यंग अनुवासन बस्ती की चिकित्सा, अनुवासन बस्ती द्वारा चिकित्सा। क्वाथ यहाँ पे तीन चार क्वाथ बताए गए थे, कुटज क्वाथ, चंदन दाड़िम तो नागर मिला के क्वाथ, चंदन किरात तिक्त धनवयास नागर क्वाथ, इनका प्रयोग किया गया था। फिर पिपासा अगर हो जाए रक्ताश में तो उसमें चावल का धोवन यानी तंडुलोदक मधु मिला के पान कराना चाहिए, ठीक है। और ये जो है तंडुलोदक पान है, ये रक्त स्तंभक का भी कार्य करता है। रसक्रिया की बात करें तो कुटजादि रसक्रिया अपन ने पढ़ा, ठीक है। चूर्ण योग की अपन बात करें तो पाठादि चूर्ण योग शूल के लिए और छाग पेय के साथ नीलोत्पलादि चूर्ण योग का प्रयोग यहाँ पे किया गया है। औषध सिद्ध घृत की बात करें तो दाड़िम रस सिद्ध गोघृत, ठीक है। इसके अलावा कुटज फलादि घृत का प्रयोग यहाँ पे अपन ने देखा था। विभिन्न पेयाओं का खड्डीयुष का प्रयोग यहाँ पे अपन ने देखा था, ठीक है। फिर उसका अन्य चिकित्सा में प्याज का प्रयोग इंपॉर्टेंट है। प्याज क्या होता है, रक्त स्तंभन करता है इसलिए। इसके अलावा दूध की मलाई, दधी सर का तक्र के साथ कुछ दिन तक निरंतर सेवन। नित्य सेवनीय क्या है, नवनीत और काले तिल का सेवन, ठीक है, मतलब मक्खन के साथ काले तिल के चूर्ण का सेवन। ये सब जो है यहाँ पे अन्य चिकित्साओं में अपन जानते हैं। परिसेचन करना कि मधुयष्टि आदि योग से, मधुयष्टि आदि योग का क्वाथ बना के उससे परिसेचन करना अंकुर का। इसके अलावा अवगाहन करना, मुलेठी आदि योग से ही अवगाहन करना है, ठीक है। शीतल जलधारा का सेवन, क्योंकि रक्त पित्त प्रकोपित है तो शीतल चिकित्सा उसमें लाभ प्रदान करेगी। शतदोत सहस्त्रदोत घृत का प्रयोग, ठीक है। रीबेरादि और सुनिष्णक घृत का प्रयोग, व्यत्यास चिकित्सा, इन सब का जो है रक्ताश में अपन ने प्रयोग किया है। इस प्रकार से जो है हमारा अर्श रोग अध्याय कंप्लीट होता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, बाय बाय।